दोस्तों, आप सभी का Pathology Laboratory चैनल में स्वागत है। आज हम देखेंगे कि पेशेंट का blood sample kaise लिया जाता है। मैं आज आपको बहुत ज़रूरी बातें बताऊंगी, उसको आप ध्यान से देखें। तो चलिए शुरू करते आज का एक मज़ेदार वीडियो, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। blood collection करने से पहले नीचे दी गई सामग्री चेक करें। अप्रोन, हैंड ग्लोव्स, नए injection box, cotton, blood collection tube, tourniquet, vacuum container, ice box. सबसे पहले blood collection बॉय को लैब में जाकर अपना ड्रेस कोड पहनना पड़ता है। हॉस्पिटल में blood collection बॉय ने अपना अप्रोन पहनना और उसके साथ हैंड ग्लोव्स पहनना अनिवार्य है। उसको किस टेस्ट के लिए कितना blood sample लेना है ये मालूम होना अनिवार्य है। जैसे कि लाल टोपी वाली ट्यूब में ब्लड सीरम लेना पड़ता है, इसकी पूरी जानकारी उसको होनी चाहिए। उसमें ग्लूकोज और अन्य टेस्ट के लिए सैंपल लेना पड़ता है। ये ट्यूब में तीन से चार एम एल सैंपल देना पड़ता है। अगली है नीली टोपी वाली ट्यूब, जिसे ई डी टी ए ट्यूब भी कहा जाता है। इसमें खून का सैंपल लिया जाता है। इससे जो रक्त की जांच है उसमें खून पतला रहता है। ये ट्यूब में हमारे बॉडी में कितनी सेल है इसका टेस्ट होता है और इसके साथ अन्य इसी प्रकार के टेस्ट होते हैं। इसमें blood sample तीन से चार एम एल लेना पड़ता है, जिसको लेने के बाद ट्यूब को हिलाना महत्वपूर्ण होता है। इसके अलावा कलेक्शन बॉय को सभी प्रकार के टोपी वाले ट्यूब का पूरा नॉलेज होना चाहिए, वरना वह अच्छी तरीके से सैंपल नहीं ले सकते और उसका रिजल्ट अच्छा नहीं मिल सकता। सबसे पहले पेशेंट को बैठाया जाता है, उसके बाद उसके हाथों में टूर्निकेट बांधा जाता है। उसके बाद उस पेशेंट को अपनी मुट्ठी बंद करने के लिए कहा जाता है। ऐसा करने से उसकी नर्व नस अच्छी तरीके से दिखती है। जहां से हमें सैंपल लेना है वहां पर स्पिरिट स्वाब से अच्छी तरीके से सैनिटाइज करना अनिवार्य है। इसमें अल्कोहल की मात्रा सत्तर प्रतिशत होनी चाहिए। उसके बाद साफ की गई त्वचा को दोबारा हाथ ना लगाएं। नहीं सुई लेनी है और, और उसके ऊपर की कैप निकालनी है, जैसे वीडियो में दिख रहा है, और उसको होल्डर में अच्छे तरीके से फिट करना है, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। के बाद जो पेशेंट की नस दिख रही है उसमें अच्छी तरीके से थर्टी डिग्री में सुई को अच्छे तरीके से घुसाना है। इस तरीके से घुसाने से blood sample हमें ट्यूब में लेने में आसानी हो और पेशेंट को कोई इंजरी ना हो, इसलिए ऐसा एंगल रखना होता है। उसके बाद जो भी टेस्ट से लिखी है उसके हिसाब से ट्यूब को होल्डर में डालकर अच्छे तरीके से sample collection करें। उसमें लाल कलर की टोपी वाली या नीले कलर की टोपी वाली ट्यूब डालकर सैंपल ले। सैंपल लेने के बाद पेशेंट को मुट्ठी छोड़ने के लिए कहे। उसके बाद टूर्निकेट छोड़ दे। उसके बाद सुई निकालने से पहले उस पर कॉटन स्वाब रखे और सुई धीरे से निकाल कर ले।
उसके बाद उस सुई को डिस्कार्ड कर दें। जो ट्यूब को हिलाने की ज़रूरत है, उसे आवश्यकता के अनुसार मिक्स करें जिससे ट्यूब के अंदर का केमिकल ब्लड में मिक्स होकर अच्छा रिजल्ट मिल सके। उसके बाद कुछ सैंपल को 3000 आरपीएम पर घुमाया जाता है, जिससे कि लैब में सैंपल भेजने से पहले वह खराब ना हो जाए। इसके लिए उसे सेंट्रीफ्यूज किया जाता है। उसके बाद उस सैंपल को या उन सैंपल को एक आइस बॉक्स या कूल बॉक्स में रखा जाता है। उसका तापमान टू डिग्री से एट डिग्री के बीच में होना चाहिए। इसके बाद उसको अच्छी तरीके से पैकिंग करके लैब में भेजने के लिए तैयार किया जाता है। उसमें अच्छे तरीके से ट्यूब को रखना चाहिए जिससे कि उस ट्यूब में से कोई भी blood sample लीक ना हो जाए, इसकी पूरी पुष्टि करें। उसके आजू बाजू में अच्छे तरीके से कॉटन को बैठा है ताकि सैंपल हिलडुल ना पा सके और वह अच्छी तरीके से लैब तक पहुंच सके। उसके बाद उस सैंपल को लैब में भेज दे। लैब में जाने के बाद उस सैंपल को पूरी तरीके से चेक करें और प्रोसेस के लिए ले लें। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए ताकि आगे इसी प्रकार की वीडियो बनाने में हमें स्फूर्ति मिले। और हाँ, Pathology Laboratory चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। आपका धन्यवाद।